तो गैसों दोस्तों मैं नुभा करें सभी का स्वागत करता हूं पॉंप टाय अनुवाग चले में तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि लोग क्या-क्या गलती कर देते हैं जिनके वज़से उनके जो पपी होते हैं उनकी एर इस्टेंड ही नहीं होते हैं या फिर अगर इस्टेंड हो गए तो पांच मनध के बाद दो दो एक साल का हो bağ जाता है ताभ नीचे नीचे जूख जाता है आपको तो पता ही होगा कि एस्पीट्स हो या पॉमरीनियन हो उसका जो इयर होता है वही उसका लुक होता है लेकिन आप जो कुछ गलती कर देते हो ना उसके बज़ा से उसका इयर डाउन हो जाता है तो इसी के बारे में आज हम बात करेंगे कि अगर आपके पपी की एर स्टेंड नहीं हो रही है तो आप क्या करो ताकि वो इस्टेंड हो जाए और ये गलती आप आगे ना कर दो जिससे वो नीचे जोग जाए ठीक है तो चलिए वीडियों पर शार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको बतला दू कि जो पपी होते हैं उसको पूरी तरीके से एक डाइट चाहिए और जो इयर में काटलेज होते हैं उसको ग्रोथ के लिए कैलसियम चाहिए क्योंकि वो काटलेज भी एक तरीके का बोन ही होता है और बोन जो होता है वो कैलसियम से बना हुआ होता है ठीक है तो उसको प्रोपर नीट्रेंट चाहिए कै पास वह आपको मिल जाएगा और एक डबाई काफी है आप ले आओगे तो उसी से आपको फर्क महसूस होने लग जाएगा ठीक है तो वो टाबलेट का डोज होता है उस पपी के एस के कोडिक तो आप वो टाबलेट उसे दोगे तो आपको फर्क एक से दो सप्ता महीं नजर आ पाने लेगा है ठीक है अगर यह पपी है इस तरकी का पपी उसे आप दो गे तो वो धीर-देर यह स्टेंड हो जाएगा और बहुत ही जगास लगेगा और मैं आपको कुछ गलतियां बतला देता हूं कि लोग क्या क्या करते है ठीक है और जस लाइक मेरा जो स्पीड्स है अपने देखाई होगा ठीक है भी सोरा तो मैं आपको दिखला देता तो उसके जो यह है ना वह स्टेंड है लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं देख रहे हो कि उनका भी डॉग हो गया है एट मंत का नाइन मंत का लेकिन जो यह डाउन हो गया है वो में बतलाता हूं एक तो यह होत जाते हैं और दूसरा गलती लोग क्या करते हैं कि उनका जो इयर होता है वो बच्चे या फिर बड़े उनके कान घीचते हैं जिसके वज़ा से उसके कान की कान में कार्टिलेज होता है वो भी हड़ी ही हुआ ठीक है उसको घीचने कारण वो टूट जाता है हड़ी और फिर व भी दे रहा हो फिर भी एस्ट्रेड नहीं हो रहा तो मैं आपको सेस्ट करूँगा कि एक बार डॉक्टर से मिलाओ लेकिना आप ये गलती कभी मत कर देना कुछा कान खिचना कोई भी डॉग हो जर्मन से पढ़ हो या फिर एक तो उसका लुक होता है वो भी डाउन हो जाएगा या फिर किसी भी डॉग्स के हुमिनिटी के तौर पे उसका कान खिचना भी नहीं चाहिए ठीक है कल हो जाएगी तो अच्छा लगा ठीक है एक लाग का फैमिली कि मैंने कभी विस्वास नहीं किया था कि एक लाग का फैमिली हो जाएगा अपना भी तो वैसे आप लोग अपना प्यार बनाए रहें तो आज का वीडियो हमारा यहीत अच्छा लागा उत्त प्लीज लाइक क कर देना और बाद में एक बेल का भी आगा उसे भी किलिक कर देना ताकि हमारे वीडियो आपको मिलती रहे ठीक है और यह सब्सक्राइब करने का कोई भी चार्ज नहीं लगता है दोस्तों मिलते रहेंगे बहुत सारे वीडियो में तब तक लिए ठेक किया बाई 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 सब्सक्राइब कर देना कि उपते हाँ दोस्तों मिलता है मैं थाओ हाई लाद कि लगा हहें कि अ कि